हेलो फ्रेंड्स, sandhya ki cooking में आपका स्वागत है। देखिए, आज हम बनाते हैं soya badi ki sabji. आपको बिल्कुल अलग और बिल्कुल नया तरीका, एक बार इस तरीके से ज़रूर बनाकर देखना, आपको भी बहुत पसंद आएगी। सोया बड़ी तो आप हज़ारों बार खाए होंगे, लेकिन एक बार इस तरीके से बनाकर खाना, इसके आगे सारी सब्जियां फेल हैं। देखिए, इसके लिए हमने लिया है एक बड़ा सा बर्तन, उसमें हम डालेंगे एक से डेढ़ गिलास पानी। आप इसको पहले एक बड़े बर्तन में पानी को गर्म कर लें। हमने डेढ़ गिलास पानी डाला है, आप जितना आपकी बड़ी हो उसके हिसाब से पानी ले सकते हैं। इसमें हम डालेंगे एक चम्मच नमक और पानी को थोड़ा सा गर्म होने देंगे। उसके बाद हम डालेंगे अपनी सोया बड़ी। ये हमने दो पैकेट लिया है, आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा जितना लेना हो आप ले सकते हैं। हमने एक पैकेट डाल दिया है। देखिए, अब हम दूसरा पैकेट भी ले लेंगे। दोनों पैकेट का पहले हम सोया बड़ी को अच्छे से पानी में डुबो लेंगे ताकि ये अच्छे से फूल जाए। इसे ज़्यादा देर तक नहीं गर्म करना है, सिर्फ पानी को थोड़ा गुनगुना करना है, गुनगुना से थोड़ा सा ज़्यादा, और इसको डुबोकर हम छोड़ देंगे। अब हम ले लेंगे एक कढ़ाई, इसमें हम डालेंगे सिर्फ एक से डेढ़ चम्मच तेल। ज़्यादा तेल नहीं डालेंगे हम, बाद में हम सब्जी का तड़का लगाएंगे। ये हम ग्रेवी के लिए तड़का लगा रहे हैं। इसमें हम डालेंगे एक चम्मच जीरा, आप चाहें तो कुछ खड़े मसाले भी डाल सकते हैं, और दो कटी हुई प्याज और तीन से चार हरी मिर्च, उसको भी हमने दो टुकड़ों में कट किया है, और थोड़ा सा लहसुन, इसको हमने छील कर रखा था। ऐसे ही आप डाल सकते हैं। इसे चाहे तो आप अगर नहीं भूनना चाहें तो इसको छोटे-छोटे टुकड़ों में भी कट करके डाल सकते हैं, लेकिन इसको हम दो से तीन मिनट तक भून लेंगे। इसे हम भूनने के बाद फिर एक प्लेट में ट्रांसफ़र करेंगे और इसे ठंडा होने देंगे, क्योंकि इसको हम ग्राइंड करने वाले हैं। आप अगर उसी तरीके से बनाना चाहें तो इसको छोटे-छोटे टुकड़ों में काट कर तड़का लगा सकते हैं। तब तक देखिए बड़ी हमारी बिल्कुल फूल चुकी है, अच्छे से तोड़ने से भी इजीली टूट जा रही है। अब इसका जो है एक्स्ट्रा पानी हम निकाल लेंगे हाथों से दबाते हुए। सारी बड़ी को हम पानी में से छान लेंगे। अगर पानी ज़्यादा गर्म हो तो इसमें थोड़ा सा ठंडा पानी डालकर इसको नॉर्मल कर लीजिए और सारी बड़ी को ऐसे ही पानी से इसका एक्स्ट्रा पानी निकाल कर छान लीजिए। अब हम ले लेंगे एक प्लेट में इसको। इसके ऊपर से हम डालेंगे आधी चम्मच हल्दी पाउडर और आधी चम्मच मसाला।
और दो चम्मच हम डालेंगे बेसन। सिर्फ दो चम्मच बेसन से ही हमारी सब्जी ये बनेगी, बहुत ही लाजवाब। सारे मसाले और हल्दी बेसन को हम पहले सोया बड़ी पे अच्छे से कोटिंग कर लेंगे। इसको एक दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र करके इसको अच्छे से मिला लेंगे ताकि बड़ी में सारा मसाला जो है कोट हो जाए अच्छे से। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना। चैनल पे पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और बेल आइकन प्रेस कर लेना ताकि हमारी जो भी वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। देखिए सारी बड़ियाँ हमारी कोट हो चुकी है। आप इसमें पानी बिल्कुल भी ना डालें, ऐसे ही सूखी बड़ियों को ही कोट कर लें। तब तक हमारा जो हमने तड़का लगाया था वो भी ठंडा हो चुका है। अब हम ले लेंगे एक मिक्सी जार और इसको अच्छे से पीस लेंगे। दरदरा ही पीसेंगे, ज़्यादा इसका पेस्ट नहीं बनाना है हमें, ना ही इसमें पानी डालना है। हमें सिर्फ ऐसे ही दरदरा इसको पीस लेंगे क्योंकि ये वैसे भी फ्राई हो चुका है। अब हम लेंगे एक कढ़ाई, वही कढ़ाई है जिसमें से हम तड़के को निकाले हैं, और उसी में हम डाल देंगे तेल। तेल आप सब्जी के अनुसार डालें, कम या ज़्यादा। हमने दो से तीन चम्मच तेल डाला है और इसमें भी हम जीरा का तड़का लगा लेंगे। आप तड़का अपने हिसाब से भी लगा सकते हैं। दो सूखी लाल मिर्च हमने डाला है। अब हम डालेंगे इसमें जो हमने सोया बड़ी को कोट करके रखा था, इसे हम डाल के इसको दो मिनट तक मीडियम फ्लेम पे भूनेंगे ताकि अच्छे से बढ़िया जो है भून जाए। देखिए दो मिनट भूनने के बाद हमारी बढ़िया जो है बहुत ही क्रिस्पी सी भून चुकी है। आप इसको ऐसे भी नमक छिड़क कर खा सकते हैं, बहुत टेस्टी लगेगी ऐसे भी खाने में ये। अब ये है प्याज लहसुन जो हमने हरी मिर्च को दरदरा सा पीस कर रखा था वो हम डाल देंगे। इसके साथ ही हम दो टमाटर को भी पीस कर रखा था उसे भी हम ग्रेवी में डाल देंगे। अब डालेंगे हम कुछ मसाले एक ग्रेवी के लिए। एक चम्मच हल्दी पाउडर और दो चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला। सभी मसाले को डालकर थोड़ा सा पानी डालकर हम इसको अब भूनेंगे। दो से तीन मिनट तक इसे अच्छे से भून लेंगे ताकि हमारा मसाला जो है पक जाए अच्छे से। क्या आपने इस तरीके से कभी सोया बड़ी बनाया है? कमेंट करके ज़रूर बताना। देखिए दो से तीन मिनट हम इसे अच्छे से पहले भून लेंगे, इसके बाद ही हम कुछ डालेंगे इसमें। देखिए दो तीन मिनट हो चुके हैं, हमारी सब्जी बिल्कुल भून चुकी है। अब हम इसमें डालेंगे एक बहुत ही ख़ास चीज़, ये है दो चम्मच दही। हमने फ्रेश दही लिया है, दही ज़्यादा खट्टी ना लें और इसको भी अच्छे से इसमें मिक्स कर देंगे। ये मसाला पकने के बाद ही डालें, पहले डालेंगे तो ये उतना टेस्ट नहीं आएगा, ये भूनते भूनते इसका टेस्ट जो है चेंज हो जाएगा। इसलिए मसाला को पकाने के बाद ही दही डालें और अच्छे से मिक्स कर लें। इसके बाद हम डालेंगे इसमें पानी। जितना आपको ग्रेवी रखना हो उसके हिसाब से पानी आप कम या ज़्यादा ले सकते हैं। हमने इसको सूखा ही रखेंगे, ज़्यादा ग्रेवी नहीं बनाएंगे, इसलिए हमने थोड़ा ही डाला है। अब इसको हम पकने देंगे। चार से पाँच मिनट इसे अच्छे से पकाएंगे और टेस्ट के अकॉर्डिंग हम इसमें डालेंगे नमक। नमक वैसे हम सोया बड़ी में भी थोड़ा सा डाले थे, इसलिए थोड़ा कम ही डालेंगे। और सभी चीज़ों को अब मिक्स करके इसको ढक के हम पाँच से छः मिनट तक पका लेंगे। देखिए पाँच से छः मिनट हो चुके हैं, हमारी सब्जी बिल्कुल पक चुकी है। अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ी सी भुनी हुई कसूरी मेथी। आप इसे भूनकर ही डालें अगर सब्जी पकने के बाद डाल रहे हैं तो, अदरवाइज आप पहले भी डाल सकते हैं। हमने या तो धनिया पत्ती डालकर इसे सजा लें, जो आपको पसंद हो। देखिए फाइनल लुक हमारे सब्जी का। देखने में जितनी अच्छी लग रही है, खाने में उससे कहीं और ज़्यादा अच्छी थी। एक बार इस तरीके से बनाकर ज़रूर देखना, आपको भी बहुत पसंद आएगी। अगर थोड़ी सी भी वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक करना। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।